मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूं, आप number देखकर trading करते हो या Chart देखकर trading करते हो? जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पर देखो, कुछ लोग होते हैं ये जो Chart में जो कैंडल स्टिक्स हो रही है इसको देखकर trading करते हैं, लेकिन बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जो Chart को नहीं देखते हैं, केवल वह number को देखेंगे, number को देखने के बाद में trading करेंगे। अब देखो एक बात मैं आपको समझा दूं, यदि आप number को देखकर trading कर रहे हो तो आप बहुत ही ज्यादा गलत कर रहे हो। Number को देखकर trading नहीं किया जाता है। हमें हमेशा जो है ये जो Chart चल रहा है इस Chart को देखकर, जो कि अभी देखो लाइव मार्केट है, लाइव मार्केट में वीडियो बना रहा हूं, तो इस Chart को देखने के बाद में हमें trading करना पड़ता है। Number देखने से हमारा कुछ नहीं होता है। जो लोग number देखते हैं वो क्या सोचते हैं कि भाई कल मार्केट धीरा था, आज भी धीरे, आज बढ़ेगा, तो चलो हम यहाँ पर trading मतलब अप साइड का trade ले लेते हैं। और कभी कभार सोचेंगे कि भाई सुबह से मार्केट नीचे गिरते जा रहा है और अभी चलिए हम यहाँ पर कॉल का trade ले लेते हैं, अब हो सकता है मार्केट ऊपर जाएगा। ऐसा नहीं होता है कि आप number देखकर केवल यहाँ पर trading करो, तो यहाँ पर जो ये Chart शो कर रहा है इस Chart को देखकर हमें trade करना पड़ता है। ये Chart अभी भी अगर आप नहीं देख रहे हो, जैसे कि नए नए जो होते हैं ना, पहले मैं भी आया था जो कि इस Chart को देखकर trading नहीं कर रहा था, जो number चलता है उस number को देखकर मैं trading कर रहा था। तो मैं आपको फिर से बता दूं, मैं जो गलती किया मैं सोचता हूं कि आप गलती ना करें। आप जो भी है आप number को देखकर trading मत किया करिए, इस Chart को देखकर trading किया करिए। अब जैसे कि मैं आपको बता दूं number से क्या मेरा कहने का मतलब है, आप देखो मेरे स्क्रीन पर मैं यहां पर अपना जो है स्क्रीन रिकॉर्ड कर रहा हूं मोबाइल का, तो आप देखोगे जैसे कि मैं यहां पर Angel one एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूं। Angel one एप्लीकेशन ओपन करने के बाद में यहां पर आप देखोगे मैं अपना पिन कोड जो है एंटर कर दूंगा। एंटर करने के बाद में कुछ लोग क्या करेंगे, यहां पर जो निफ्टी चल रहा है 19,311 चल रहा है और बैंक निफ्टी 44,478 चल रहा है। अब केवल इसी number को देखेंगे और इसी number को देखने के बाद में trade लगा लेंगे, अनुमान केवल लगा लेंगे। अनुमान यह लगा लेंगे कि भाई अभी जो निफ्टी 19,300 चल रहा है अब ये बढ़कर हो सकता है हमारा 19,400 जाए। भाई कैसे आपको पता, केवल आप यहां पर हवा में तुक्का मार रहे हो भाई, आपको ऐसे नहीं पता है। आपको इसको देखने के लिए आपको यहां पर प्रॉपरली Chart देखना पड़ेगा, तभी आपको समझ में आएगा। और फिर उसके बाद में ये तो हो गई बात। अब यहां पर जैसे ही क्लिक करोगे, कुछ लोग ऑप्शन में trading करते हैं और कुछ लोग जो होता है इक्विटी में trading करते हैं। इक्विटी मतलब कि स्टॉक के शेयर में trading करते हैं। अब देखो यहां पर जैसे कि मेरे स्क्रीन में पावर ग्रिड, बीपीसीएल, एम एंड महिंद्रा का दिखाई दे रहा है, सिप्ला और LT, Maruti Suzuki, HDFC bank, Hero Moto corporation सबका यहां पर दिखाई दे रहा है। लेकिन उसके आगे जो है ग्रीन कलर में number चल रहा है। तो यहां पर कुछ लोग क्या करेंगे, यदि उनको इक्विटी में trading करना होगा तो ये जो number चल रहा है केवल इसी के बेसिस पे, जैसे कि पावर ग्रिड का चल रहा है, किसी को trade लेना होगा तो वो क्या करेगा कि भाई हाँ पावर ग्रिड का जो है दो सौ सैंतालीस रुपए से ऐसा लग रहा है कि भाई सुबह पांच रुपए बढ़ा था, तो अब मुझे लग रहा है कि यहां पर अभी एक दो रुपए घटेगा, तो चलो हम यहां पर जो है इस पोजीशन को सेल कर देते हैं ताकि हमारा नीचे जाए मार्केट तो हम पैसा कमा पाए। एक बात मैं आपको बता दूं, जब मार्केट हमारा नीचे भी गिरता है तब पर भी हम पैसा कमा सकते हैं। यदि आपको नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, यदि आप इसके लिए फुल फुल वीडियो में दे फुल वीडियो में इंफॉर्मेशन देखना चाहते हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखकर बताइएगा। तो जैसे कि देखो यहाँ पर पांच रुपए अभी बढ़ा है, तो कुछ लोग सोचेंगे कि भाई सुबह पांच रुपए बढ़ा था, शाम को हम यहाँ पर पांच रुपए घट जाएगा, यानी कि दो सौ सैंतालीस से दो सौ बयालीस रुपए आ जाएगा, तो चलो हम यहाँ पर सेल कर देते हैं। तो वो लोग सेल कर देंगे। अब सेल करने के बाद में क्या होगा कि भाई जरूरी थोड़ी ना है यहाँ पर मार्केट नीचे गिर जाए, क्योंकि आप यहाँ पर प्रेडिक्शन लगा रहे हो। प्रेडिक्शन जो है Chart देखकर लगाया जाता है, number को देखकर नहीं लगाया जाता है। मैं बार बार समझा रहा हूं। तो आप एक बात समझा देना चाहता हूं कि आप हमेशा जो है number को देखकर trading मत किया करिए। जो स्क्रीन में हमारे ये Chart शो कर रहा है, इस Chart को देखने के बाद में Trade किया करिए, क्योंकि ज्यादातर Information जो होता है कि बायर्स, सेलर्स और इंस्टीट्यूशन की सेलिंग कब हो रही है, ऑप्शन सेलर कहां पर हेज कर रहे हैं, सब कुछ जो Information होता है वो यहां पर इस Chart में देखने को मिलता है। और बेसिकली जो ज्यादा बड़े-बड़े ट्रेडर्स होते हैं वो केवल इसी Chart को देखकर Trade करते हैं। तो मैं आपको यह भी रिकमेंड करूंगा कि आप हमेशा प्रॉफिट यदि बुक करना चाहते हो और कम लॉस करना चाहते हो तो आपको इस Chart को देखकर Trade करना चाहिए, ना कि आपको number को देखकर Trade करना चाहिए। अब तो आपके दिमाग में ये क्वेश्चन आ गया होगा, आ, मतलब आंसर आ गया होगा कि समझ में आ गया होगा। तो वैसे मैं आपको बता दूं, यदि इस Chart को देखना नहीं आता है और Chart में क्या-क्या होता है सब कुछ नहीं देखना आता तो आप मेरे चैनल पर विजिट करिए, वहां पर जाइए, बहुत सारी वीडियो की Information है, आप वहां पर देखिए ताकि आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। फिर से एक बात मैं आपको बता दूं, आप number को देखकर मत Trade किया करिए, आप Chart को देखकर Trade किया करिए।